अनअकैडमी आपका परफेक्ट स्टडी पार्टनर है अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं C S I R U G C NET के लिए। नए बैचेस जो है स्टार्ट है हर मंडे, आप कम्पीट करिए यहाँ पे हजारों जो है स्टूडेंट के साथ और स्टैंड आउट कीजिए क्राउड में से। अनअकैडमी पे आपको मिलेगा plus subscription access, India best educator है यहाँ पे, interactive live classes and live test and quizzes आपको मिलेगा, स्ट्रक्चर कोर्सेज और पीडीएफ यहाँ पे आपको मिलेगा। एक ही जगह पे आपको personal coach, study planner, study booster sessions, dedicated doubt clearing, preparatory study material मिलेगा, अनलिमिटेड प्रैक्टिस, स्ट्रक्चर कोर्सेज और एसओपी और इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए भी सारी चीजें आपको मिलेगी। अनअकैडमी के पास टॉप एजुकेटर्स है उनका, India best educators for CSIR UGC NET. तो बैचेस जो हैं आप एक्सेल बैचेस जो हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में आप कर सकते हैं। हर मंडे को ये बैचेस स्टार्ट होते हैं, अलग अलग ड्यूरेशन के हैं, तीन महीने के लिए, छः महीने के लिए, बारह महीने के लिए और चौबीस महीने के लिए लाइव क्लासेस आपको मिलेंगे यहाँ पे टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के लिए पीडीएफ नोट्स भी आपको मिलेगा, टेस्ट सीरीज भी है यहाँ पे। तो आज ही अगर आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी वहां पे मिलेगा अगर आप जो है अप्लाई करते हैं हमारा referral code botany ten. Get subscription पे जाइए, चूज कीजिए कौन सा आपको सब्सक्रिप्शन लेना है, उसके बाद रेफरल कोड अप्लाई कीजिए, टेन परसेंट का डिस्काउंट उस पर आपको मिलेगा।
अनअकैडमी लाया है अभ्यास टेस्ट सीरीज 24 मार्च से 26 मार्च तक बाय इंडिया टॉप एजुकेटर्स। ये जो है आपका जो अभ्यास टेस्ट सीरीज़ है, ये अंजलि अरोरा फिजिकल साइंसेस के लिए, नूरुल हुड्डा केमिकल साइंसेस के लिए, गजेंद्र पुरोहित मैथमेटिकल साइंसेस के लिए और नेहा तनेजा लाइफ साइंसेस के लिए अभ्यास टेस्ट सीरीज़ ला रही हैं। अगर आप इस अभ्यास टेस्ट सीरीज़ के को इनरोल के लिए इनरोल करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, आप वहां पे जाके अभ्यास टेस्ट सीरीज़ के लिए इनरोलमेंट कर सकते हैं। Hello friends, welcome to channel masters of botany again. मैं हूं आपका दोस्त विनय कुमार सिंह। चलते हैं हम क्वेश्चंस देखते हैं माइकोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी का। नाइन पार्ट्स इसके हो चुके हैं, हम आते हैं अब पार्ट टेन पे। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका question number one hundred and twelve, of the following the fungicide that is systemic is. इसमें से कौन सा फंजीसाइड जो है वो क्या है आपका सिस्टमिक है। सिस्टमिक का मतलब फंजीसाइड मतलब chemical compound of biological for biological organisms use to, actually they use to kill biological organism like fungi. Okay, fungicide means they are actually specific for fungi. So fungi के लिए अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक तो सिस्टमेटिक होता है फंजाई, एक कॉन्टैक्ट फंजीसाइड होते हैं। सिस्टमेटिक फंजीसाइड अगर एक जगह आप डालते हैं तो वो पूरे प्लांट सिस्टम में ट्रांसलोकेट कर दिया जाता है। वहीं कॉन्टैक्ट फंजाई जहाँ पे आपका जिस पार्ट पे आप कोई फंजीसाइड स्प्रे स्प्रे करते हैं वो केवल उसी पार्ट तक ही सीमित रहता है, उसका ट्रांसलोकेशन नहीं होता। और इनमें से जो है आपका सिस्टमिक फंजीसाइड कौन सा है, बाविस्टिन। बाकी को जा रहे हैं, बाकी को सारे हैं आपके ब्लू कॉपर फिफ्टी, इंडोफिल फोर्टी फाइव और सल्फेक्स, ये सारे आपके सिस्टमिक फंजीसाइड नहीं है। यहाँ पे मैं ये आपको दे दे रहा हूँ, ये आप याद कर लीजिएगा। सिस्टमिक फंजीसाइड ये है, इनका कॉमन नेम ये है, जैसे कार्बेंडाजिम, मेटालैक्सिल एंड मैनकोजेब, हेक्साकॉन्जोल, इनका कॉमन ट्रेड नेम ये है, ठीक। पिवास्टेन, डेरोसॉल, ये सब इनको बोला जाता है। और नॉन अगर सिस्टमिक, सिस्टमिक फंजीसाइड्स की अगर बात करें तो ये सारे हैं, ये आप आ, याद कर लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट लेके लिख लीजिएगा, जो भी एग्जाम में आएगा कहीं पे भी आप इसका आंसर दे दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 113 पे आते हैं, which one of the following is a systemic fungicide. एक बार फिर से वैसे ही क्वेश्चन पूछा था आपसे, P C N B, mancozeb, Bordeaux mixture और बेनोमिल। तो यहाँ पे आपका सिस्टमिक फंजाई कौन सा है, इनमें से बेनोमिल ही जो है आपका वो एक सिस्टमिक फंजीसाइड है, ठीक। ये देखो पी सी एन बी जो है एक ऑर्गेनोक्लोराइड है, ये mainly as a soil applied होता है, कॉन्टैक्ट फंजीसाइड है ये, मतलब जिस पार्ट पे आप छिड़केंगे उसी पे ये इफेक्ट अपना दिखाएगा। वहीं मैनकोजेब की बात करते हैं, ये भी कॉन्टैक्ट फंजीसाइड है। बॉर्डियक मिक्सचर जो है ये भी नॉन सिस्टमेटिक कॉपर फंजीसाइड है, और बॉर्डियक मिक्सचर पे भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये सब आप याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 114 पे आते हैं, the Bordeaux mixture has salts of which of the following two metals. Bordeaux mixture क्या होता है, सॉल्ट होता है दो मेटल्स का, वो कौन कौन से हैं आपको ये बताना है। पोटेशियम एंड मैग्नीज का, फेरस एंड कोबाल्ट का, कैल्शियम एंड फेरस का, या कैल्शियम एंड कॉपर का। जो बॉर्डियक, बॉर्डियक्स मिक्सचर है आपका, ये कॉम्बिनेशन है कॉपर सल्फेट का और लाइम का वाटर का। लाइम मतलब वही आपका कैल्शियम हो गया, ठीक, कॉपर और कैल्शियम का ये मिक्सचर होता है, उसके साल्ट्स होते हैं, उसको हम बॉर्डियक्स मिक्सचर बोलते हैं। और ये क्या है, एक फंजीसाइड है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 115 पे आते हैं, which of the following is the fungicide. इनमें से कौन सा फंजीसाइड है आपको बताना है। Bordeaux mixture, D D T, two four D या एम्पीसिलिन। तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था, मैंने आपको अभी बताया कि बॉर्डियक्स मिक्सचर जो है ये कॉपर सल्फेट और लाइम का आ, वो होता है, सॉल्ट होता है, और ये एक फंजीसाइड है। वहीं डी डी टी अलग चीज़ है, टू फोर डी अलग चीज़ है, और एम्पीसिलिन, ये सारे फंजीसाइड नहीं है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 116 पे आते हैं, Bordeaux mixture is used as. फिर से वही क्वेश्चन है आपका, ये क्या है, हर्बिसाइड है, फंजीसाइड है, कल्चर मीडियम है या राइपनिंग एजेंट है, ठीक है। हर्बिसाइड का मतलब जो हर्ब्स को डिस्ट्रॉय करे, फंजीसाइड का मतलब जो फंगस को डिस्ट्रॉय करे, कल्चर मीडियम का मतलब है ये एक कल्चर मीडियम है या एक ये राइपनिंग एजेंट के रूप में यूज़ किया जाता है। तो ऊपर मैंने आपको बताया कि बॉर्डियक्स मिक्सचर क्या है आपका, एक फंजीसाइड है। तो बॉर्डियक्स मिक्सचर से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, बॉर्डियक्स मिक्सचर आपको याद होना चाहिए, इसका डिस्कवरी किसने किया था, ये क्या है, किसका मिक्सचर है, फंजीसाइड है तो कौन सा है, कॉन्टैक्ट वाला है या सिस्टमिक है ये। तो भी यहाँ से आप, यहाँ पे आपसे पूछा है कि the fungicide Bordeaux mixture was discovered by, Bordeaux mixture जो एक फंजीसाइड है आपका, ये किसने डिस्कवर किया था, H Martin, Millardet, C A Peterson और एस डी गैरेट। तो जो बॉर्डियक्स मिक्सचर है इसको क्या किया था? पियरे ये है आपका Pierre Marie Alexis Maillardet in 1882। तो कौन सा है आपका? ए मिलार्डेट। इन्होंने इसको डिस्कवर किया था अठारह सौ बयासी में। फिर से वही है, क्या एक मिक्सचर है कॉपर सल्फेट और साल्ट लाइम, साल्ट लाइम का, तो वही कॉपर और कैल्शियम का। It is the most successful fungicide. Question number 118 पे आते हैं। The compound which do not pre exist in healthy plants but are synthesized de novo in responded to infectious agents और प्रोडक्ट्स आर कॉल्ड। कह रहा है ऐसे कंपाउंड जो हेल्दी प्लांट्स में पहले से नहीं बनते हैं लेकिन वो बाद में अपने आप बनते हैं प्लांट्स में, अगर वो, अ, किसी इन्फेक्शियस एजेंट के कांटेक्ट में आते हैं तो उसके रिस्पॉन्स में ये बनाते हैं ऐसे कंपाउंड, तो ऐसे कंपाउंड को क्या बोला जाता है? इम्यूनोग्लोबिन्स, फाइटोएलेक्सिन्स, फाइटोटॉक्सिन या इंटरफेरॉन्स। ठीक, क्वेश्चन एक बार फिर से, the compound which do not pre exist in healthy, मतलब हेल्दी प्लांट्स में पहले से नहीं पाया जाता, but are synthesize de novo, de novo मतलब अपने आप से वो वहाँ पे सिंथेसाइज होता है, किसके रिस्पॉन्स में? इन्फेक्शियस एजेंट के रिस्पॉन्स में। इसका करेक्ट ऑप्शन है फाइटोएलेक्सिन्स। ये फाइटोएलेक्सिन्स क्या होते हैं? ये एंटी माइक्रोबियल या एंटीऑक्सीडेटिव सब्सटेंसेस रहते हैं जो डी नोवो सिंथेसाइज किए जाते हैं प्लांट्स में, that accumulate rapidly at the areas of pathogen infection. जहाँ पे पैथोजन इन्फेक्शन रहता है वहाँ पे इनका सिंथेसिस होता है। They are broad spectrum inhibitors and are chemically diverse with different types characteristics of particular plant species. ठीक, ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम इनहिबिटर्स होते हैं, मतलब बहुत सारे केमिकल के, अ, एंटी इन्फेक्शियस एजेंट के लिए ये यूज़ किए जाते हैं। ठीक, और ये कई सारे टाइप के होते हैं और जो कैरेक्टरिस्टिक क्या होते हैं पर्टिकुलर प्लांट, मतलब हर स्पीसीज का अलग-अलग फाइटोलेक्सिन होता है, यहाँ पे ऐसा बोला जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 119, phytoalexins produced by plant in response to fungal infection are. कह रहा है जो फाइटोएलेक्सिन्स प्रोड्यूस किए जाते हैं प्लांट्स के द्वारा in response to fungal infections वो क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं, वो फाइटोएलेक्सिन प्रोटीन के बने हुए होते हैं, लिपिड होते हैं, ये ग्लाइकोप्रोटीन होते हैं या फिनोलिक कंपाउंड। जो फाइटोएलेक्सिन्स है ये low molecular weight antimicrobial compound है और ये क्या होते हैं? एक्चुअली फिनोलिक कंपाउंड्स होते हैं, मतलब फिनॉल से ये फिनॉल के डेरिवेटिव्स होते हैं ये फाइटोएलेक्सिन। क्वेश्चन नंबर 120 पे आते हैं। आपसे पूछा है कि phytoalexins are formed in plants. Phytoalexins plants में बनता है कब? After fungal infection, before fungal infection, on fungal contact with the plant और डी ऑल ऑफ द अबव। तो फाइटोएलेक्सिन जो आपका प्लांट में बनता है, पूछा है आपसे कब बनता है, तो अभी मैंने ऊपर ही आपको बताया था कि जो प्लांट्स में, हेल्दी प्लांट्स में फाइटोलेक्सिन्स नहीं पाए जाते हैं। जब तो कोई फंगस इन्फेक्शन कॉज करता है तब ये फाइटोलेक्सिन्स का डी नोवो सिंथेसिस होता है। दैट मीन्स फाइटोलेक्सिन कब बनेगा? आफ्टर फंगल इन्फेक्शन। तो यही इसका करेक्ट ऑप्शन है। फाइटोलेक्सिन कब बनते हैं? फंगल जब इन्फेक्शन कॉज करता है उसके रिस्पॉन्स में प्लांट ये अपना फिनोलिक कंपाउंड होता है एक्चुअली फाइटोलेक्सिन, वो बनाता है। तो ये था आपका पार्ट नंबर 10। अब मैं आपसे मिलता हूँ पार्ट नंबर 11 में, ठीक। तो चलता हूँ मैं, मिलता हूँ आपसे उस, उसी पार्ट में। Thank you for watching this video.